चलिए हम करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने क्वेश्चन नंबर सिक्स लिखा हुआ है फिल इन the blanks वाला, एक्सरसाइज वन बी का। वन टू फाइव क्वेश्चन मैं अपलोड कर चुका हूँ। तो तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमें छः पार्ट दिए हुए हैं। क्वेश्चन नंबर चलिए आज हम करेंगे question number six exercise one B का। वन टू फाइव में अपलोड कर चुका था। तो मैंने मैंने पूरे जो इसके छः पार्ट्स हैं मैंने यहाँ पे लिख लिए हैं, ठीक है। तो चलिए अभी इनको हम सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन में इसने बोला है fill in the blanks and name the property used. पहली बात तो हमें जो ब्लैंक आपको दिख रहा है इसको हमें फिल करना है और हमें बताना है कौन सी प्रॉपर्टी इसमें यूज की गई है। देखिए जी, सबसे पहले आप क्या करेंगे, पहले हम एक काम करते हैं, हम इसको पहले फिल कर लेते हैं फिल इन the blanks में कि क्या क्या आएगा, उसके बाद हम देखेंगे कौन सी प्रॉपर्टी है। देखिए minus seven multiply minus one equals to ये, जब ये इक्वल्स टू का साइन लगा होता है तो मतलब यहाँ और यहाँ पे सेम आना चाहिए। तो देखो माइनस सेवन माइनस सेवन, तो माइनस वन है ना, तो माइनस वन यहाँ पे नहीं है तो लगा देंगे माइनस वन, ठीक है जी, ये हमारा हो गया। अगला देखिए माइनस फाइव मल्टीप्लाई थ्री, यहाँ पे क्या है थ्री मल्टीप्लाई फोर, मतलब माइनस फाइव गायब है तो माइनस फाइव हम यहाँ पे लगा देंगे, ठीक है। ये समझ में आया आपको कैसे करा मैंने, बिल्कुल सिंपल है, इसमें कुछ मसला ही नहीं है। अगला देखिए third part, minus four seven और ग्यारह, सो माइनस फोर और सेवन, देखो minus four multiply seven plus ग्यारह, यहाँ पे क्या आएगा, देखो ध्यान देना, कहीं पे अगर ऐसा लिखा हुआ है ना, for example two multiply bracket में लिखा हुआ है सेवन, मान लीजिए प्लस माइनस माइनस होता है माइनस इलेवन, ऐसे लिखा हुआ है, राइट। तो आप कैसे करते हो, मान लो ये माइनस टू है फॉर एग्जाम्पल, चलिए अभी माइनस प्लस भूल जाओ, बस मैं आपको नंबर बताना सिखा रहा हूँ, ठीक है, क्या करना है आपको। मान लो ये माइनस टू मान लो इसको, चलो ठीक है, देखो ब्रैकेट और ये बाहर मल्टीप्लाई, इसको हम इससे मल्टीप्लाई करते हैं तो माइनस टू मल्टीप्लाई सेवन होगा, ये अब ये माइनस है, ठीक है, ये माइनस है ना, तो माइनस, अब देखिए माइनस यहाँ पे आ गया, अब हो गया हमारा माइनस टू ये वाला और मल्टीप्लाई ग्यारह, इस तरीके से होता है हमारा, ठीक है। नहीं यार, अब देखिए थर्ड वाला माइनस फोर सेवन और एक ग्यारह, माइनस फोर मल्टीप्लाई सेवन, देखो इसने क्या करा है, माइनस फोर को मल्टीप्लाई कर रहा है इसे, माइनस फोर को सेवन, जैसे फॉर एग्जाम्पल कहीं पे ऐसे लिखा हुआ है टू और बाहर अंदर लिखा हुआ है फॉर एग्जाम्पल, जैसे मान लो एक्स प्लस वाई है, ठीक है, तो टू को आप एक्स से मल्टीप्लाई करोगे टू मल्टीप्लाई एक्स, फिर ये प्लस, फिर टू का वाई से मल्टीप्लाई करोगे टू मल्टीप्लाई वाई, ऐसे होता है। तो इसने माइनस फोर को मल्टीप्लाई कर दिया सेवन से, फिर ये वाला प्लस है तो ये वाला प्लस ही हो गया, अब माइनस ग्यारह माइनस ग्यारह, अब ये माइनस फोर को माइनस ग्यारह से मल्टीप्लाई करेगा तो माइनस फोर आ जाएगा। तो बेसिकली क्या हो गया, अंदर जो सात और ग्यारह थे दोनों के साथ साथ माइनस फोर आ गया, देखो सात के साथ माइनस फोर, इलेवन के साथ माइनस फोर, ठीक है, ये हो गया। ये कौन सी प्रॉपर्टी होती है सब बताऊंगा, पहले आप सिंपल देखिए सॉल्व करना। देखो इसने बोला है कि ये ये इक्वल्स टू कितना आएगा, फोर्थ पार्ट, इसका जीरो आंसर आएगा।
क्यों आएगा? जीरो से मल्टीप्लाई करोगे जीरो आ जाएगा, सिंपल इसमें ऐसे लिखना है। इसमें क्या आएगा, देखो ये और ये कट जाएगा, कहीं पर लिखा minus two multiply one by minus two, ये कट जाता है, माइनस से माइनस भी कट जाएगा, कितना आंसर आया वन, तो यहाँ पे लिख देंगे हम वन, ठीक है, ये समझ में आ गया। अब देखिए यहाँ पे ये है, मतलब किससे मल्टीप्लाई करें वापस से ये नंबर आ जाए, तो वन से करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा वन, ये समझ में आ गया। दोबारा से इसमें माइनस वन आएगा क्योंकि देखो यहाँ पे कितना हो रहा है, माइनस सेवन माइनस सेवन ये रहा, माइनस वन माइनस वन ये रहा, माइनस फाइव थ्री फोर, तो थ्री फोर ये रहा, माइनस फाइव ये रहा, माइनस फाइव ये रहा, माइनस फोर सेवन ग्यारह, तो यहाँ पे देखो तीनों चीज़ें हैं, सात चार भी है सात भी है ग्यारह, पहले से ही यहाँ पे तीनों चीज़ थी, मतलब इसमें अब वो वाला रूल नहीं लगेगा जो ऊपर हम रूल लगा रहे थे कि ये गायब है तो लगा दिया, यहाँ पे कुछ और अलग से रूल लगेगा। तो हमने दिमाग लगाया, हमने सोचा देखो ये मल्टीप्लाई था ना, तो माइनस सात के साथ माइनस फोर आया है, सात के साथ माइनस फोर आया है, तो माइनस ग्यारह के साथ भी माइनस फोर आएगा, तो माइनस ग्यारह के साथ भी मैंने माइनस फोर लगा दिया। यहाँ पे सिंपल था, इसको इसे मल्टीप्लाई करो जीरो हो गया, यहाँ पे इसको इसे डिवाइड करो वन हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे क्या था कि किस नंबर से मल्टीप्लाई करें कि आंसर घुमा के वो आ जाए, इक्वल्स टू के बाद मतलब ये लेफ्ट हैंड साइड या राइट हैंड साइड, तो हमने कहा वन से करेंगे तो ही घुमा के वही आंसर आएगा, ठीक है, ये हो गया। अब देखिए, अब इसको हम बताएंगे ये कौन कौन सी प्रॉपर्टी है हमारी, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है प्रॉपर्टी का नाम जानना आपके लिए। तो मैं आपको बताता हूँ हमारी प्रॉपर्टी के नाम कौन कौन से। सबसे पहला जो था हमारा पार्ट था इसका, ये वाला, इसको हम बोलते हैं, देखो फर्स्ट में हमारी जो फर्स्ट है ना, ये ये है हमारी कम्यूटेटिव, क्या हमारी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। पहली हमारी कौन सी है, पहली है हमारी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, ठीक है, ऑफ मल्टीप्लिकेशन। अब लिख देंगे इसको ऑफ मल्टीप्लिकेशन, ये सारी की सारी मल्टीप्लिकेशन की बात चल रही है। <clears throat> अब देखिए ये कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी होती क्या है, देखिए कहीं पे लिखा हुआ है A multiply B equals to B multiply A, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। ये आपने उसमें भी पढ़ी थी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी ऑफ एडिशन, जिसमें कहीं पे लिखा हुआ है ए प्लस बी, तो इसको आप लिख सकते हो B plus A. Same property है, अगर प्लस है तो बोलेंगे प्रॉपर्टी ऑफ एडिशन, ठीक है, और अगर ये है हमारा मल्टीप्लाई तो लिखेंगे प्रॉपर्टी ऑफ मल्टीप्लिकेशन। सिंपल है और ज़्यादा कुछ नहीं है, commutative property. So commutative property में क्या होता है, जगह चेंज होती है, ए की जगह बी ने ले ली यहाँ पे और बी की जगह ए ने ले ली यहाँ पे, ठीक है। पहले ए पहले था, यहाँ पे बाद में आया है, ठीक है। आंसर सेम आएगा, two multiply three equals to three multiply two, इसका आंसर भी सिक्स, इसका आंसर भी सिक्स, तो इसको बोलते हैं हम कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, ठीक है। अब देखिए अगली, अगली क्या है कि देखिए ये हमने एडिशन में भी करी थी, इसको देखिए पाँच और तीन और मल्टीप्लाई चार, यहाँ पे एक साथ ब्रैकेट के अंदर क्या थे पाँच और तीन, यहाँ पे एक साथ क्या ब्रैकेट के अंदर तीन और चार, मतलब ब्रैकेट चेंज हो गए। इसको मैं बोलता हूँ दोस्ती, यहाँ पे पाँच और तीन दोस्त थे, यहाँ पे तीन और चार दोस्त बन गए, मतलब एक ही साथ रह रहे हैं, बेचारा पाँच अलग हो गया, तो इसको बोलते हैं हम एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। क्या बोलते हैं? एसोसिएटिव प्रॉपर्टी ऑफ मल्टीप्लिकेशन, ठीक है जी। तो सेकंड का आंसर क्या हो गया, ये एसोसिएटिव प्रॉपर्टी ऑफ मल्टीप्लिकेशन। देखिए कहीं पे लिखा हुआ ए मल्टीप्लाई बी और मल्टीप्लाई सी, तो इसको मैं लिख सकता हूँ, ठीक है, इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, ए बाहर निकाल दिया मैंने और बी मल्टीप्लाई सी, बी और सी की मैंने दोस्ती करा दी। इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, समझ में आया? मतलब जैसे ये जो है माइनस पाँच, इन्होंने यहाँ पे माइनस पाँच को बाहर निकाल दिया, तीन और चार को दोस्त बना दिया। तो जब ये दोस्ती चेंज हो जाती है तो इसको बोलते हैं एसोसिएटिव प्रॉपर्टी ऑफ मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। अगला देखिए थर्ड, ये हो गया हमारा, ये हो गया हमारा। थर्ड देखिए, देखो माइनस फोर, देखो यहाँ पे ध्यान दो, माइनस फोर जो है सात के साथ भी आया है, यहाँ पे ये रहा, और माइनस फोर जो है इलेवन के साथ भी आया है, देखो ये रहा, और बीच में यहाँ पे मल्टीप्लाई होता है। तो कभी भी ऐसा लिखा हो ए मल्टीप्लाई ब्रैकेट में होता है B plus C, for example कहीं पे भी ऐसा लिखा हो तो देखो ए बी के साथ भी आएगा, ए मल्टीप्लाई बी आएगा, बी वाला प्लस है ये वाला हो गया, ए सी के साथ भी आएगा, ए मल्टीप्लाई सी, यहाँ माइनस होगा तो यहाँ माइनस आएगा, यहाँ प्लस होगा तो यहाँ प्लस आएगा, बाकी ऐसे आएगा। तो इसको बोलते हैं हम डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। ए को हम डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, यहाँ पे हमने ए को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया बी और सी में, तो उसी तरीके से यहाँ पे फोर को हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया दोनों के साथ, तो इसको क्या बोलते हैं, फोर्थ वाले को क्या बोलते हैं हम, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ऑफ, ऑफ मल्टीप्लिकेशन, ठीक है जी। इसको बोलते हैं हम डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ऑफ मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। चलिए इसको भी रब कर देते हैं, ये भी हमारा हो गया थर्ड। अब फोर्थ देखिए, फोर्थ में क्या आंसर आया आपका, ज़ीरो, ठीक है जी। तो जब भी आपका आंसर ज़ीरो आएगा मल्टीप्लाई करने के बाद, तो उस प्रॉपर्टी का भी एक नाम होता है, उसका नाम होता है property of zero for multiplication. इसका नाम क्या होगा, सिंपल है, प्रॉपर्टी ऑफ ज़ीरो, ठीक है, property of zero for multiplication, इसका नाम ये होगा। इसमें क्या होता है, इसमें कुछ नहीं होता, इसमें आंसर जीरो आता है जब हम जीरो से मल्टीप्लाई करते हैं, इसको बोलते हैं प्रॉपर्टी ऑफ जीरो, ठीक है। देखिए जी, कहीं पे लिखा हुआ है ए मल्टीप्लाई जीरो, तो इसका आंसर क्या आएगा, ठीक है, इसका आंसर देखिए जीरो मल्टीप्लाई ए करके जीरो ही आएगा। ऐसे लिखो या ऐसे लिखो एक ही बात है, जीरो ही आंसर आएगा। जीरो पहले हो या बाद में जीरो आंसर आता है। तो जिसमें आंसर जीरो आता है उसमें बोलते हैं property of zero for multiplication, याद रखना है। जिसमें आंसर जीरो आएगा उसका नाम क्या होगा, property of multiplication of zero. अब देखिए एक और प्रॉपर्टी आ गई हमारी, ये वाली, इसको बोलते हैं हम, पहले मैं बताया था प्रॉपर्टी का नाम क्या था, इसको बोलते हैं मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, नहीं सॉरी, इसको बोलते हैं मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, ठीक है, इनवर्स।
इस वाले में उल्टा देखो, यहाँ पे माइनस ये था ना, इसको आपने इन्वर्स उल्टा कर दिया, मतलब वो ये देखो ये ऐसे था, जिसके नीचे कुछ होता है उसके नीचे वन होता है, उसके नीचे होता है, आपने उल्टा कर दिया, वन ऊपर चला गया और नीचे क्या आ गया minus one eight nine seven, ऐसे देखो इसको, और ये सेम है ना, ऐसे हो गया देखो। अब इसको काट देंगे तो जब भी ऐसे हम उल्टा कर देंगे तो याद रखना उसका नाम होगा मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। क्या नाम होगा? मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। आंसर हमेशा वन आएगा। समझ में आ गया? मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स उल्टा कर देते हैं। और इसमें क्या होता है, जिसमें हम वन से मल्टीप्लाई करते हैं, जिसमें हम वन से मल्टीप्लाई करते हैं उसका नाम होता है मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। क्या नाम होता है? मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। इसमें क्या होता है, इसमें कुछ नहीं होता, इसमें हम वन से मल्टीप्लाई करते हैं, ए इसको ऐसे मल्टीप्लाई करो, इसको ऐसे मल्टीप्लाई करो, दोनों का आंसर क्या आएगा, ए ही आएगा। जिसमें वन से मल्टीप्लाई होगा उसका नाम होगा मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। जिसमें ऐसा होगा उल्टा कर देते हैं आंसर वन आता है, उसमें उसका नाम होता है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। जीरो से मल्टीप्लाई करते हैं प्रॉपर्टी ऑफ जीरो। ये देखो दोनों में, दोनों के साथ बढ़ गया डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, इसने अपनी दोस्ती बदल दी, इसको बोलते हैं एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। इसमें क्या होता है, जगह बदल दी, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। ठीक है, सारी की सारी प्रॉपर्टी हमने पढ़ ली है। चलिए इसको रब करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं जल्दी से। Find the products using suitable property. हमें इसका प्रोडक्ट मतलब मल्टीप्लाई करना है प्रॉपर्टी को यूज़ करते हुए। डायरेक्ट मतलब डायरेक्ट नहीं करना आपको, प्रॉपर्टी का नाम तो लिखना नहीं है क्योंकि इसने बोला नहीं है कि कौन सी प्रॉपर्टी है कौन सी नहीं है, बताइए। ठीक है, तो ऐसे तो कुछ है नहीं, ठीक है, मगर आप लिखना चाहो तो आप लिख भी सकते हो। चलिए देखिए, तीस को इसे मल्टीप्लाई करो कुछ आएगा, फिर तीस को इसे मल्टीप्लाई करो कुछ आएगा, दोनों को प्लस करो तो आंसर आ जाएगा। लेकिन हम ऐसे नहीं करना, हमें प्रॉपर्टी का यूज़ करना है। देखिए ये इसमें होगी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी यूज़। देखिए ये देखो, ये और ये देखो, अगर ऐसा कुछ है जैसे फॉर एग्जांपल ये मल्टीप्लाई हो गया तो समझ लो एक है मियाँ बीवी है, ये दोनों मियाँ बीवी, ये दोनों मियाँ बीवी, और दोनों के बीच मतलब ये एक कपल हो गया, ये हो गया हमारा एक कपल, वन कपल ये हो गया और हमारा वन कपल ये हो गया। ठीक है, हस्बैंड वाइफ, ये हमारे क्या हो गया हस्बैंड एंड वाइफ, ये हमारे क्या हो गया हस्बैंड एंड वाइफ। समझाने के लिए बता रहा हूँ, husband and wife, husband and wife. ये प्लस क्या कर रहा है, इन दोनों को सेपरेट कर रहा है, या माइनस क्या कर रहा है, बता रहा है कि ये दो हस्बैंड वाइफ, एक हस्बैंड वाइफ ये है, एक हस्बैंड वाइफ ये है। ठीक है, तो जब कभी भी ऐसा होगा, ठीक है, हाँ ये मत समझना कि भाई दोनों के हस्बैंड सेम है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, मैं तो समझाने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। हाँ लेकिन इसमें क्या होगा, इसमें एक जना सेम होगा, ठीक है, क्या होगा, एक जना सेम होगा, ठीक है। तो आप ये समझ लीजिए, ये पॉसिबल है ना, एक husband and one husband and two wives, ठीक है, one husband and two, one husband and one wife, देखो one husband and one wife and one husband and one wife, ठीक है। तो क्या हो गया, हस्बैंड सेम है और वाइफ अलग है, मतलब कि एक हस्बैंड की टू वाइफ्स हो गई, एक वाइफ माइनस चौदह, एक वाइफ माइनस सोलह। तो देखो ऐसे क्वेश्चन को हम कैसे करते हैं, बस याद रखना है कि अगर मल्टीप्लाई होगा तो ही वो हस्बैंड वाइफ बनेंगे, इन दोनों में हस्बैंड वाइफ में से हस्बैंड तो कौन है, थर्टी हमारा हस्बैंड है, ठीक है। तो हमने इसको हमने बाहर निकाल लिया, कॉमन ले लिया, क्या ले लिया, कॉमन, क्योंकि दोनों में हस्बैंड सेम है तो हमने इसको बाहर निकाल लिया। अभी क्या बचा, माइनस फोर्टीन बचा, तो यहाँ पे लिखो माइनस फोर्टीन, ठीक है। अब ये देखो, ये रहा जो साइन है आपको यहाँ पे लिख देना है, ठीक है। जो साइन मतलब जैसे एक ग्रुप, एक हस्बैंड वाइफ ये हो गए, एक हस्बैंड वाइफ ये हो गए, तो उनको जो अलग अलग कर रहा है वो साइन आपको यहाँ लिख देना है। अब इन दोनों में हस्बैंड तो ये था, ये तो बाहर आ चुका है, इसको दोबारा नहीं लिखना, ब्रैकेट आपने लगा देना, इसका मतलब है कि ये हस्बैंड वाइफ दोनों का है अंदर, ये, ये जो है हस्बैंड, ये अंदर दोनों बीवियों का हस्बैंड है, ठीक है। अब देखो, अब इसमें है ना, तो अब इसमें क्या लगाएंगे, ये, ये जो नंबर होगा ये, ये क्या माइनस सोलह, तो इसको एज it is ऐसे लिख देंगे। अब ये तीस कौन है, ये हस्बैंड है, ये किसका हस्बैंड है, अंदर दोनों का हस्बैंड है। देखो इससे ऊपर जाओ, रिवर्स करो, रिवर्स, तो ये तीस इसका भी हस्बैंड था, ये तीस इसका भी हस्बैंड था, ठीक है, दो डिफरेंट वाइफ वन हस्बैंड, ठीक है। अब ये जो है हमारा तीस, इसका भी हस्बैंड है, इसका भी हस्बैंड है, इसलिए हमने दोनों को ग्रुप में बंद कर दिया, ये घर के बाहर आ गया और दोनों को इसने घर में बंद कर दिया कि काम पे जा रहा है, फॉर एग्जाम्पल। अब देखिए, अब हम क्या करेंगे, इसको ऐसे रख दो, अब ये दोनों बीवी अंदर हैं, ठीक है। अब ये दोनों क्या कर रही हैं, अभी दोनों आपस में मिलेंगी, बातें करेंगी, खेलेंगी, जो भी करेंगी, या फिर मान लीजिए दोनों फाइट करने लग जाती हैं, जो भी है, तो इन दोनों को हम करा देते हैं। तो ये माइनस फोर्टीन प्लस माइनस क्या होता है, माइनस माइनस सिक्सटीन, ठीक है। अब हो गया तीस, अब इस चौदह और सोलह दोनों माइनस के तो क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है, चौदह और सोलह, माइनस माइनस प्लस करते हैं, छः चार दस का जीरो, वन कैरी, एक दो तीन, तीन आ गया, और ये माइनस का साइन आता है, जब दो माइनस होता है तो माइनस कितना आ गया, तीस आ गया, ठीक है। ये थे, ये हो गया। अब इसको आप सॉल्व कर दोगे थर्टी, अब ब्रैकेट को हटा दो तो क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई, और क्योंकि माइनस में तो इसको लिखेंगे ऐसे माइनस थर्टी, ठीक है, ऐसे लिखते हैं। अब इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री थ्री ज़ा नाइन, टू जीरो आ जाएंगे, एक जीरो ये रहा, एक जीरो ये रहा, माइनस, तो हमारा ये आंसर हो गया। समझ में आया कैसे करना है? चलिए इसके एक दो पार्ट्स हम और करते हैं, आपको और अच्छे समझ में आएगा। रखें, ज़्यादा सीरियसली लेना नहीं है इसको। चलिए आइए सेकंड, हाँ लेकिन ये रियलिटी में पॉसिबल है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा क्या है, माइनस ट्वेंटी वन, अब आपको तलाश करना है, ठीक है, minus seventeen plus minus twenty one multiply minus three. पहले तो आपको कपल ढूंढने हैं, ठीक है। देखिए जोड़ा, ये हो गया जोड़ा, मल्टीप्लाई आ गया, और ये एक जोड़ा हो गया, और ये प्लस ने क्या कर दिया, ये हमें बता दिया कि ये, ये डिफरेंट और ये डिफरेंट। अच्छा दोनों में हस्बैंड को तलाश करना है, हस्बैंड कौन है, माइनस इक्कीस, ये हमारा हस्बैंड हो गया। ये दोनों, ये कि, दोनों ये किस किस का हस्बैंड है, ये माइनस सत्रह का भी हस्बैंड है, तो लिखो माइनस सत्रह, ठीक है। यहाँ पे ब्रैकेट लगाओ ना लगाओ आपकी मर्जी, चलो लगा दो। अब ये प्लस है तो प्लस लिखो। अब ये माइनस तीन का भी हस्बैंड है तो लिखो माइनस तीन, ठीक है। ये घर के बाहर आ गया, दोनों घर में अकेले, काम पे गया ये बंदा, माइनस इक्कीस। अब ये देखिए, अब ये, अब ये हटा दो ब्रैकेट तो माइनस सत्रह हो गया, प्लस माइनस माइनस क्या था ये, थ्री, थ्री था ना, हाँ थ्री है। चलिए अभी हो गया माइनस ट्वेंटी वन। अभी सत्रह और तीन कितने होते हैं, बीस होते हैं, और ये माइनस का साइन आएगा, ठीक है, इस तरीके से आ रहा है ना, इस तरीके से आ रहा है। अब क्या करेंगे, अब मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस ट्वेंटी वन मल्टीप्लाई, अब ये माइनस बीस, ऐसे है, ऐसे ही होता है ना भाई। चलिए अब माइनस इक्कीस को माइनस बीस से मल्टीप्लाई करना, देखिए टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, और ये एक जीरो का एक जीरो, फोर ट्वेंटी आंसर आ गया। लेकिन जब भी दो माइनस होते हैं और उनको मल्टीप्लाई करते हैं तो प्लस बन जाता है, तो ये प्लस का आ जाएगा, ठीक है, ये हमारा आंसर आ गया फोर ट्वेंटी। चलिए रब करते हैं, थर्ड पार्ट देखिए इसका। थर्ड में क्या है, two fifty eight, two fifty eight multiply two plus minus ninety eight minus two fifty eight. दोबारा से two fifty eight multiply two plus minus ninety eight multiply minus two fifty eight. देखिए जी, एक जोड़ा ये हो गया, प्लस ने सेपरेट करते एक जोड़ा ये हो गया, दोनों का हस्बैंड कौन है, टू फिफ्टी एट। अच्छा यहाँ पे थोड़ा गड़बड़ है, ध्यान से देखो, टू फिफ्टी एट, टू फिफ्टी eight, मगर ये माइनस का टू फिफ्टी एट है, प्लस का टू फिफ्टी एट है। तो जब कभी भी ऐसा होगा ना, आप प्लस वाला ले लेना, मतलब आप बस टू फिफ्टी एट को बाहर ले लो, माइनस को छोड़ देंगे वहाँ पे। तो आपने ले लिया टू फिफ्टी एट, आपने बाहर ले लिया। अब इसमें इसका था टू का, टू बच गया, अब ये प्लस है, प्लस माइनस नाइन्टी एट है, माइनस नाइन्टी एट, ठीक है। मगर ये हस्बैंड अपना माइनस छोड़ के गया यहाँ पे इस बार, है ना, ये क्या छोड़ के गया, छोड़, तो मल्टीप्लाई है तो मल्टीप्लाई लगाएंगे, और ये माइनस छोड़ के गया ना तो माइनस लगा देंगे और वन लिख देंगे, बस वन, ठीक है, इस तरीके से, ये इस तरीके से होगा, ठीक है। इसमें ऐसे हम करेंगे, अगर ये माइनस छोड़ के जाएगा तो माइनस वाले किसमें आप ऐसे कर लोगे, ठीक है। आप देखो क्या करोगे, टू फिफ्टी एट लिखिए, टू की जगह टू लिखिए, अभी प्लस को प्लस ही लिख रहने दीजिए, पहले इन दोनों को, इन दोनों को पहले इन दोनों का जो मामला है उसको सॉल्व तो कर दें, ठीक है, क्योंकि भाई ये वाला जो हस्बैंड है ना, ये माइनस छोड़ के गया था, तो ये माइनस इसी को मिलेगा, क्योंकि ये इसकी बीवी थी तो इसी को मिलेगा। तो नाइन्टी एट को वन से मल्टीप्लाई करके कितना हो जाएगा, नाइन्टी एट हो जाएगा, और माइनस माइनस प्लस हो जाता है तो प्लस हो जाएगा, ठीक है। ऐसा हो गया, आप सॉल्व कर लेते हैं। टू फिफ्टी एट, नाइन्टी एट और टू कितना होता है हमारा, हंड्रेड हो गया, ठीक है। अब टू फिफ्टी एट मल्टीप्लाई हंड्रेड कितना आंसर आ गया, टू फाइव एट दो ज़ीरो, ठीक है जी। देखिए कितना सिंपल है, जब आप प्रॉपर्टी को यूज़ करते हुए कर रहे हैं तो ये देखो कितना सिंपल हो जा रहा है। अच्छा, प्रॉपर्टी अगर इसमें नाम लिखना हो तो ये हम कौन सी प्रॉपर्टी यूज़ कर रहे हैं, ये हमारी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी है। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी में क्या होता है, जैसे ए है मल्टीप्लाई बी प्लस सी है, तो ए को से मल्टीप्लाई करते हैं, A multiply B plus A multiply C. तो आपको ये दे रखा है, आप इसको बार बार ये बना रहे हो, ये याद रखना है आपको, ठीक है। चलिए इसको रब करना फोर्थ, चलिए फोर्थ पार्ट देखते हैं इसका। Eight one two, eight one two multiply minus thirty five, ठीक है जी, plus minus eight one two multiply sixty five.
ठीक है जी, चलिए इसमें सर्च कीजिए। देखिए जी ये हो गया और ये हो गया। हस्बैंड कौन सा, आठ सौ बारह लिख दो हस्बैंड को बाहर, ठीक है। आप देखिए अब हम लिखेंगे अंदर, अंदर हमारा क्या बचेगा, चलिए बड़ा वाला ब्रैकेट लगा लेते हैं। देखिए ये बचा माइनस थर्टी फाइव, तो लिखो माइनस थर्टी फाइव, ठीक है। अब ये प्लस है तो प्लस आ जाएगा, ये माइनस, ठीक है। पहले इसमें क्या बचेगा, अब ये माइनस छोड़ के गया इस बार, तो माइनस का वन ऐसे, और ये मल्टीप्लाई तो रहेगा ही, और ये सिक्सटी फाइव, ठीक है जी, जैसे हमने ऊपर करा था एट वन टू, ये हो गया हमारा माइनस थर्टी फाइव, ठीक है। अभी इसको बाद में करेंगे, पहले हम इसको इनका मामला सॉल्व करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये जो माइनस है ना, ये माइनस इस वाइफ को मिलेगा क्योंकि ये हस्बैंड था, ठीक है। हस्बैंड सेम था मगर इस वाले में, इस वाले केस में क्या था, माइनस था, तो ये माइनस इसको मिलेगा। तो minus sixty five, sorry sixty five को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा माइनस सिक्सटी फाइव, तो प्लस है माइनस सिक्सटी फाइव, ठीक है। तो एट वन टू, ठीक है, ऐसे minus thirty five plus minus minus sixty five, ठीक है, ऐसे हो गया। सो एट वन टू हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या कर लेंगे, देखो सिक्सटी फाइव और थर्टी फाइव दोनों माइनस में प्लस कर देंगे, फाइव ऑफ टेन का जीरो वन कैरी, छः सात दस, ठीक है, माइनस का आ गया, माइनस का हंड्रेड, तो एट वन टू मल्टीप्लाई माइनस का हंड्रेड, हमारा आंसर आ गया एट वन टू, और उसके आगे लग जाएंगे दो ज़ीरो, ठीक है, और माइनस आ जाएगा बस दो ज़ीरो, यहाँ पे माइनस आ जाएगा, ये हमारा सॉल्व हो गया, ठीक है जी। चलिए आगे सॉल्व करते हैं। चलिए देखिए अब question fifth, thirty six plus minus seventy nine multiply thirty six. अब इसमें बनाना देखो बन रहा है, पहले पहले ध्यान से देखो, सेम नंबर दिख रहा है, देखो ये हमारा एक ग्रुप हो गया, ठीक है, प्लस से अलग ग्रुप होता है, एक ग्रुप हमारा ये हो गया, लेकिन इसमें तो बस हस्बैंड है वाइफ नहीं है, तो जिसमें वाइफ ना हो, मतलब आपको बन रहा है, मतलब दो हस-, मतलब हस्बैंड आपको दिख रहा है कि देखो एक हस्बैंड ये रहा, एक हस्बैंड ये रहा, सेम हस्बैंड आपको दिख रहा है, तो जिसका वाइफ, जिसमें वाइफ ना दिखे आपको, मतलब नंबर ना दिखे, तो समझ लेना उसमें क्या होता है बेसिकली, जैसे थर्टी सिक्स का ये है, यहाँ पे नंबर नहीं है ना, तो इसका वन होगा, इसका नंबर कितना होगा वन, तो मल्टीप्लाई वन ऐसे होगा, ठीक है। वो आप लिखो ना लिखो मर्जी है, आप अगले स्टेप में लिखना, देखो आप कैसे लिखना, पहले इसकी वाइफ को इसको दो, ठीक है, जिसकी जिसकी वाइफ कुछ नहीं उसकी वाइफ वन, देखो इसको लिखेंगे मैं ऐसे, वन आप पहले लगा लो या बाद में लगा लो, ये ऐसे हो गया, और ये हमारा क्या हो गया, ये ऐसे हो गया, अब हो गया सेम। अब इसमें से हस्बैंड को हमने बाहर ले लिया, तो ब्रैकेट में क्या बचा, वन बचा बस, ये प्लस है प्लस, ये हस्बैंड बाहर आ गया तो ब्रैकेट में क्या बचा माइनस सेवेंटी नाइन, मगर ये माइनस छोड़ के गया है तो माइनस वन लगा देंगे, जब माइनस छोड़ के जाता है तो माइनस वन लगाते हैं, ठीक है, ऐसे हो गया। अब थर्टी सिक्स है वन, ठीक है, पहले हम इन दोनों को निपटाएंगे, सेवेंटी नाइन और वन कितना होता है सेवेंटी नाइन, माइनस माइनस था प्लस हो गया, तो ये इस तरीके से हो गया। अभी कितना हो गया थर्टी सिक्स, अब डायरेक्ट लिख दो, ये कितना होता है एट्टी होता है, एट्टी हो गया ना ऐसे, हाँ अगले बीच में मल्टीप्लाई आ जाएगा, बीच में मल्टीप्लाई होता है, मल्टीप्लाई कर दो, थर्टी मल्टीप्लाई कर दीजिए, एट्टी है तो एट्टी को हम बाद में कर लेंगे, थर्टी सिक्स से मल्टीप्लाई कर देते हैं एट को, ठीक है। देखो सिक्स एट ज़ा एट, मतलब फोर्टी एट का एट, फोर कैरी, एट थ्री ज़ा चौबीस और चार अट्ठाईस, कितना हो गया टू एट एट और ये ज़ीरो था, ज़ीरो आ गया, टू एट एट ज़ीरो आंसर आ गया इसका, ठीक है जी। तो ये इसका आंसर हो गया। चलिए रब कर देते हैं इसको। चलिए सिक्स देखिए इसका, सिक्स में क्या कह रहा है ये, eighty five multiply minus nineteen plus minus eighty five. देखिए जी एक तो ये बन गया, पहले से बना लेते हैं। देखो एट्टी फाइव इसका गायब है ना नंबर, देखिए ये हो गया, प्लस है, जिसका कुछ नहीं होता उसका वन होता है, जिसका कुछ नहीं होता उसका वन होता है, ठीक है। बन गया, सेम सेम बन गया, हस्बैंड वाइफ हस्बैंड वाइफ, जिसकी वाइफ गायब है उसको हम प्लस, उसको मल्टीप्लाई वन दे देंगे। इसमें हस्बैंड बाहर आ गया, वाइफ क्या है माइनस नाइन्टी नाइन, प्लस की जगह प्लस, इसमें हमने एट्टी फाइव को बाहर लिया तो माइनस को छोड़ के जाएगा ये वाला हस्बैंड, और वन वाइफ तो ये रही, ठीक है, वाइफ ये रही। अब पहले इनको निपटाएंगे, सो एट्टी फाइव ये माइनस नाइनटीन, ये ब्रैकेट हटा दिया मैंने, ठीक है, प्लस माइनस वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस वन आंसर आएगा, क्योंकि एक माइनस है। मैंने बताया था मल्टीप्लाई करते हैं अगर ऑड नंबर ऑफ माइनस है, वन माइनस है, टू थ्री माइनस है, फाइव माइनस है, तो माइनस वन आता है, ठीक है। अब देखिए eighty five minus ninety nine plus minus minus one, ठीक है, कितना हो गया एट्टी फाइव, हंड्रेड हो गया माइनस का, इसको ऐसे लगा दो मल्टीप्लाई, तो आंसर कितना आ गया एट फाइव दो ज़ीरो, और ये माइनस का माइनस यहाँ पे आ गया, ये हमारा सॉल्व हो गया, ठीक है। चलिए अगला करते हैं, अब करेंगे हम सेवन्थ, सेवन्थ पार्ट क्या इसका one four five five multiply seven eight six minus four five five. तो प्रॉपर्टीज से अगर आप इसको सॉल्व कर रहे हैं तो कितना ईजी हो गया आपका, ठीक है। वन फोर फोर मल्टीप्लाई, अब देखो इसमें माइनस आ गया, कोई मसला नहीं है, प्लस हो या माइनस हो हमें उससे कोई मसला नहीं है, यहाँ पे प्लस हो या माइनस हो हमें उससे कोई मसला नहीं है। इसमें से क्या कौन है husband, seven eighty six husband बाहर ले लो, कॉमन है मतलब वन फोर फाइव फाइव। अच्छा जिसको हस्बैंड वाइफ समझ नहीं आ रहा ना, वो मेरा इस क्वेश्चन का स्टार्टिंग से देखें, पार्ट वन से देखें, तब समझ में आएगा, ठीक है, क्योंकि अगर आपने किसी ने यहाँ से ज्वाइन किया तो शायद उसको समझ में ना आए। ये हो गया। अब देखिए माइनस है, माइनस लगा दिया, सेवन एट सिक्स हम बाहर ले चुके हैं तो ये बचेगी वाइफ बेचारी, जो है वो लिख दीजिए बस, ठीक है। तो seven eight six, one four five five में से फोर फाइव फाइव गए तो कितना बचेगा, थाउजेंड बचेगा, वो भी प्लस का क्योंकि ये बड़ा है, ठीक है, और वहाँ पे मल्टीप्लाई आ जाएगा, तो सेवन एट सिक्स तीन ज़ीरो, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। चलिए इसको भी रब करते हैं, इसका एट पार्ट देखो, four nine eight seven multiply minus four plus minus four nine eight seven multiply ninety six, four nine eight seven इसमें क्या है, फोर नाइन एट सेवन, तो लिखिए फोर नाइन एट सेवन, क्या बचा इसमें, माइनस का फोर बचा इसमें, ठीक है, ये लीजिए ऐसे, ये ब्रैकेट में कंफ्यूज नहीं होना ज़्यादा, ठीक है। जब दो ब्रैकेट एक साथ आते हैं ना तो दूसरा ब्रैकेट हम बड़ा लगा देते हैं, जैसे माइनस फोर हो गया तो ये बड़ा बड़ा ब्रैकेट लगा देते हैं हम, ठीक है। अब ये प्लस है तो प्लस लगा देंगे, ये माइनस वन तो छोड़ के जाएगा तो माइनस वन छोड़ के जाएगा। अब ये क्या है हमारा नाइन्टी सिक्स है। अब पहले इन दोनों को हम निपटाएंगे, four nine eight seven minus four, ठीक है। मैंने बड़ा ब्रैकेट, चलो अभी लगा लगा ही लो यार, क्या चल रहा है ये, हाँ माइनस फोर, ठीक है। अब पहले इसको सॉल्व करेंगे तो ये तो प्लस है, कितना हो जाएगा ये माइनस का नाइन्टी सिक्स हो जाएगा। अब देखो minus four plus minus minus ninety six, तो फोर नाइन एट सेवन ये कितना हो गया हमारा हंड्रेड हो गया, हंड्रेड वो भी माइनस का, यहाँ पे मल्टीप्लाई लगा दो। अब देखो कितना हो गया फोर नाइन एट सेवन दो ज़ीरो, ठीक है, वो भी माइनस का क्योंकि एक माइनस था। तो हमारा क्वेश्चन नंबर हो गया पूरा सॉल्व, ठीक है। चलिए इसको रब करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, the temperature of a hot metallic rod is two seven eight degree Celsius. तो पहले लिखेंगे जो है, पहले लिखेंगे temperature of hot metallic rod, कितना टेम्परेचर है भाई लिख दीजिए टू सेवन एट डिग्री सेल्सियस, ये टेम्परेचर हो गया। If it is made to cool off at the rate of five degree Celsius, इसको हमने पाँच डिग्री सेल्सियस कम मतलब ठंडा कर दिया, मतलब कम कर दिया पाँच डिग्री सेल्सियस, टू सेवेंटी एट था, पाँच डिग्री ठंडा मतलब कम कर दिया, ठीक है, एवरी मिनट, ठीक है। तो हम लिखेंगे, हम लिखेंगे यहाँ पे, देखो कैसे लिखेंगे, टेम्परेचर, ठीक है, क्वेश्चन से टेम्परेचर मेड टू कूल, ठीक है, टेम्परेचर सिंपल लिखा दो, देखो temperature cool in every minute, ठीक है, सिंपल लिखिए आप, ज़्यादा इंग्लिश नहीं झाड़नी यहाँ पे। कितना हो रहा है five degree Celsius. Temperature cool in every minute, temperature cool हो रहा है हर मिनट में, ठीक है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा तो मैं ये नहीं देना ग्रामेटिकली सही है गलत है, बस सिंपल है ऐसे लिखो, एट क्लास के बच्चे चलेगा। Temperature cool in every minute five degree Celsius, ठीक है जी। चलिए then what will be the what will be its temperature after fifteen minutes. तो टेम्परेचर कूल इन फिफ्टीन मिनट, हर मिनट में इतना, तो फिफ्टीन मिनट में कितना कूल होगा, वो हो जाएगा पंद्रह इंटू पाँच degree Celsius equals to seventy five degree Celsius. एक मिनट में इतना कम होगा तो पंद्रह मिनट में इतना कम होगा। तो मैं बता रहा था कि बताइए पंद्रह मिनट के बाद टेम्परेचर हमारा जो ये जो टेम्परेचर कितना हो जाएगा, तो हम लिखेंगे यहाँ पे टेम्परेचर, ये शॉर्ट फॉर्म है टेम्परेचर की, ऑफ हॉट metallic rod after 15 minutes, 15 minute के बाद, ठीक है, कितना हो जाएगा देखिए, कितना था हमारा 270 डिग्री सेल्सियस, इतना माइनस कर दीजिए क्योंकि 15 मिनट में इतना कम होगा, तो कितना हो गया, 8 में से 5 के बचा हमारा 3 डिग्री सेल्सियस, 7 में 7 के बचा 0 2, तो कितना आ गया 203 डिग्री सेल्सियस हमारा टेम्परेचर हो जाएगा 15 मिनट के बाद। चलिए क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं जल्दी से, लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का। इस क्वेश्चन में हमें प्रॉफिट एंड लॉस के रिलेशन में एक क्वेश्चन दिया हुआ है, हमें बताया गया कि 12, देखिए जी, अगर 12 रुपये का प्रॉफिट होता है अगर एक वीट का बैग सो, आ, सेल किया जाता है, उसको बेचा जाता है। देखो इसको हम कैसे लिखेंगे क्वेश्चन नंबर 9 को, हम लिखेंगे सबसे पहले प्रॉफिट, ठीक है, प्रॉफिट कितना है रुपीज़ 12। मैं आपको सिंपल तरीके दिखा रहा हूँ लिखने का। 12 रुपये का प्रॉफिट है पर बैग ऑफ वीट सोल्ड। ये पर का मतलब क्या होता है, एक, पर का मतलब होता है एक बैग पे। अगर 12 रुपये का प्रॉफिट होगा अगर एक बैग वीट का जब बेचते हैं, ठीक है। अब लॉस भी दिया हुआ है इसने, लॉस कितना है 8 रुपये का। अच्छा 8 रुपये का लॉस होगा पर bag of rice sold, पर बैग ऑफ राइस सोल्ड। देखिए जी 8 रुपये का नुकसान होगा एक चावल का कट्टा बेचने पर, 12 रुपये का प्रॉफिट होगा एक कट्टा वीट बेचने पर, ठीक है। अब देखिए first part, he sells 1500 bags, total bags of wheat sold, ठीक है, कितने हो गए, मान लीजिए हमने सपोज किया कितने दे रखे 1500, total bags of wheat sold, 1500 bag हमने जो है बेचे हैं, ठीक है, ठीक है, टोटल बैग्स ऑफ वीट 1500 बेच दिए उसे मान लीजिए। 2050 बैग्स ऑफ राइस, ठीक है, total bags of rice sold, ठीक है, हम अज्यूम करके चल रहे हैं कि उसने ये बेच दिया, ठीक है, 2050 ये हो गया किसमें, एक मंथ में। What is his profit और लॉस, उसको कितना प्रॉफिट होगा कितना लॉस होगा। देखिए जी total bag of wheat sold कितने, 1500, ठीक है, total bag of rice sold कितने, इतने। अब देखिए एक वीट के वीट के बैग पे, बैग ऑफ वीट पे 12 रुपये का प्रॉफिट होता है, तो इतने पे कितना होगा, तो हम लिखेंगे प्रॉफिट, पहले लिखेंगे हम प्रॉफिट, ठीक है, प्रॉफिट, ठीक है, किसका लिखेंगे प्रॉफिट, ये ब्रैकेट में लिख देना वीट सोल्ड, बिल्कुल सिंपल तरीका। प्रॉफिट किसका, वीट सोल्ड, यहाँ पर लिखना टोटल प्रॉफिट, क्या लिखोगे टोटल प्रॉफिट, मतलब प्रॉफिट तो ये हो गया, टोटल प्रॉफिट लिखो कितना हो गया 1500 मल्टीप्लाई कितना है भाई 12, ठीक है जी, कितना आंसर आ गया, इसका आंसर आ जाएगा बारह को पंद्रह, वो पंद्रह और बारह को मल्टीप्लाई कर लो, पंद्रह दूनी तीस, ठीक है, ये पंद्रह हो गया, ज़ीरो आठ वन एट्टी कितना हो गया, वन एट्टी, ठीक है जी, वन एट्टी है। और इसके आगे लगेंगे दो ज़ीरो, दो ज़ीरो, और क्योंकि रुपीज़ की बात चल रही है तो यहाँ पे लगेगा रुपीज़। तो ये देखिए profit, total profit wheat sold में कितना है जी, अठारह सौ, अठारह हज़ार। अब हम लिखेंगे टोटल लॉस, लॉस किसमें हो रहा है हमें, राइस सोल्ड में, तो लिखो राइस सोल्ड कितना है जी, इतना था, तो लिखेंगे टू ज़ीरो फाइव ज़ीरो। कितने से राइस का कहाँ है लॉस, ये रहा आठ रुपये का लॉस है, ठीक है, आठ। तो ये जो आठ है ना इसको रुपीज़ लिखना है, जैसे बारह था तो बारह रुपीज़ लिखना है इसको, यहाँ पे रुपीज़ लिखना है बारह रुपीज़, आठ लिखना आठ रुपीज़, ताकि यहाँ पे रुपीज़ आ जाए रुपीज़, ठीक है। आप देखिए टू ज़ीरो फाइव ज़ीरो को आठ से मल्टीप्लाई करेंगे, एट ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, एट फाइव ज़ा फोर्टी का ये फोर्टी, आठ दूनी सोलह, वन सिक्स फोर ज़ीरो ज़ीरो, ये हो गया हमारा लॉस। आप बताना इसको प्रॉफिट हुआ है लॉस हुआ, देखिए प्रॉफिट ज़्यादा है लॉस ज़्यादा है, प्रॉफिट ज़्यादा है तो उसको प्रॉफिट हुआ है, ठीक है। What is his profit and loss, तो उसने बताया था बताओ अगर प्रॉफिट हुआ है तो कितना, लॉस हुआ है तो कितना, तो प्रॉफिट हुआ है तो हम लिखेंगे what is his profit, तो हम लिखेंगे प्रॉफिट, ठीक है, कितना हुआ इसको प्रॉफिट, हम लिखेंगे इसका हिज, यहाँ पे लिख देना हिज प्रॉफिट, हिज प्रॉफिट, ऐसे ही वन सेकेंड इसको रब कर देते हैं, यहाँ पे आप लिखना प्रॉफिट, ऐसे लिखना अर्नड, मतलब बंदे ने प्रॉफिट अर्न किया है, प्रॉफिट अर्न कितना हो गया जी, रुपीज़ अट्ठारह सौ, अठारह हज़ार माइनस रुपीज़, ठीक है, ये हो गया। प्रॉफिट में से लॉस को माइनस कर देना, कितना हो गया देखिए अट्ठारह, एक दो तीन, और यहाँ पे कितना है वन सिक्स फोर दो ज़ीरो, दो दस में से चार गए छः, सात में छः गए एक, कितना हो गया सोलह रुपीज़ सोलह सौ। तो सोलह सौ का बंदे को क्या हुआ है, प्रॉफिट हुआ है, ठीक है जी, समझ में आ गया। दोबारा से, प्रॉफिट बारह रुपये का होता है जब एक बैग वीट का बेचा जाता है, लॉस आठ रुपये का होता है जब एक बैग राइस का बेचा जाता है। Total bags of wheat sold, पहला पार्ट है, हमने टोटल वीट के कितने बैग बेचे, इतने, राइस के इतने, तो टोटल प्रॉफिट कितना हुआ वीट सोल्ड पे, जब हमने वीट को हमने सोल्ड किया तो इतना हुआ। टोटल लॉस कितना हुआ जब हमने राइस को सोल्ड किया तो इतना हुआ। तो प्रॉफिट अर्न्ड मतलब उस बंदे ने प्रॉफिट कमाया कितना, तो इतना प्रॉफिट कमाया उस बंदे ने, ठीक है, पूरी ट्रांजैक्शन के बाद। चलिए रब करते हैं इसको। सेकंड पार्ट देखिए इसका, इसने बोला what is the number of wheat bags he must sell to have neither profit nor loss if the number of rice bags sold is two four zero zero bags. Question में हमें बताना है कि बताइए कितने वीट के बैग्स हमें बेचने पड़ेंगे जिसके बाद हमें ना प्रॉफिट होगा ना लॉस होगा। If the number of rice bag sold is two four zero zero bags. देखिए सब हमें निकालने हैं number of wheat bag sold. हमने बोला let number of wheat bags sold, हमें नंबर नहीं पता, हमने बोल दिया एक्स, ठीक है। अब जो क्वेश्चन में दिया हुआ उसको यूज़ करेंगे, number of rice bags sold कितने किए गए हैं सोल्ड हमने, 2400। अच्छा, लॉस कितना होता है, लॉस पर राइस बैग, मतलब एक राइस बैग पे लॉस पर राइस बैग कितना होता है, हमें लॉस दिया पर राइस बैग होता है हमारा रुपीज़ आठ, ठीक है। तो हम लिखा निकालेंगे लॉस, ठीक है, 24 राइस बैग्स सोल्ड, तो इस पर लॉस कितना होगा, rupees eight multiply two four zero zero, twenty four को एट से मल्टीप्लाई कर दीजिए, फोर एट ज़ा थर्टी टू का टू थ्री कैरी, एट टू ज़ा सिक्सटीन और थ्री नाइनटीन, कितना हो गया rupees one nine two zero zero. तो इतना तो लॉस हो गया। अच्छा, क्वेश्चन में इसने क्या बोला था, लॉस और प्रॉफिट सेम होना चाहिए, मतलब नीदर लॉस नॉर प्रॉफिट, ना लॉस हो ना प्रॉफिट हो। ये तो तभी पॉसिबल है जब लॉस और प्रॉफिट बराबर होगा। तो अगर लॉस इतना है तो प्रॉफिट भी इतना होना चाहिए। तो देखिए हम कैसे लिखेंगे, पहले हम लिखेंगे profit per wheat bag, profit per wheat bag कितना है जी, रुपीज़ बारह, ठीक है। अब देखिए बारह मल्टीप्लाई एक्स, बारह को एक्स से मतलब कि number, total number of bags मैं मल्टीप्लाई करूं, मेरा आंसर मुझे कितना चाहिए, मुझे इतना चाहिए। ये क्वेश्चन आप बनाइए, समझिए, प्रॉफिट मुझे इतना चाहिए। ये प्रॉफिट कब होगा, जब मैं बारह को यहाँ पे कोई नंबर रहा होगा उससे मल्टीप्लाई करूंगा, मतलब अगर हो सकता है मैंने यहाँ पे कुछ बैग्स मैंने बेचे होंगे ना, तो उसकी इक्वेशन ये बनेगी बारह multiply x equals to one nine two zero zero, मतलब कि यहाँ पे नंबर ऑफ बैग्स चाहिए। अगर हमें ये ना दिया होता, हमें बस ये दिया होता, मल्टीप्लाई करते कुछ आंसर आता, लेकिन हमें ये दिया हुआ है, ये दिया हुआ है, हमें ये निकालना है, तो ऐसे बनाएंगे। तो एक्स कितना हो गया, एक्स हो गया हमारा बारह मल्टीप्लाई में, तो वहाँ जाके डिवाइड में जाएगा, बॉर्डर पार डिवाइड में बारह। अब बारह को वन नाइन्टी टू से डिवाइड कीजिए, देखिए पहले टू से डिवाइड हो रहा है, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू नाइन ज़ा एटीन, वन कैरी, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, जीरो जीरो, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट, वन कैरी, टू एट ज़ा सिक्सटीन, जीरो जीरो। अब थ्री से करिए इसको डिवाइड, थ्री वन ज़ा थ्री, ठीक है, वन कैरी, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, जीरो जीरो। तो एक्स कितना आ गया, वन सिक्स जीरो जीरो। तो हमारा एक्स क्या था, ये था हमारा number of wheat bag sold. तो उसको सोलह सौ बैग बेचने पड़ेंगे, है ना। वीट बैग सोल्ड कितने हो गए भाई, सोलह सौ। ये हमारा आंसर हो गया। अब देखिए, ये समझिए, अगर देखिए सोलह सौ और यहाँ पे इसी तरह सोलह सौ लिख दीजिए और बारह सौ से मल्टीप्लाई कीजिए, तो दो जीरो को हम बाद में लगा लेंगे, हटा देते हैं अभी। टू सिक्स ज़ा एटीन और टू वन ज़ा टू और वन थ्री, थर्टी एट, और ये वन से मल्टीप्लाई करेंगे सोलह हो गया, तो आठ नौ one ninety eight, one ninety eight हो गया, दो जीरो लगा दीजिए, देखिए ये आ गया आंसर। सॉरी, सोलह सौ। अब देखो मैं आपको वेरीफाई करके दिखाता हूँ। फॉर एग्जाम्पल देखो मैंने ये क्वेश्चन लिखी थी ना, बारह मल्टीप्लाई सोलह सौ कितना होगा, one nine two zero zero. इसको मल्टीप्लाई करके देखिए आंसर यही आएगा। इसीलिए जब हमें ये नहीं पता था इसलिए हमने इसको एक्स माना, ऐसे एक्स माना और इस इक्वेशन से हमने सॉल्व करा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को हम ऐसे करेंगे सॉल्व।